नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है Pradeep Sharma और आप देख रहे हैं technology up यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज बात करेंगे कि अगर आप पीएफ अकाउंट होल्डर्स हैं, आपका भी पीएफ का पैसा जमा हो रहा है, आपकी सैलरी से कट रहा है, EPFO में जमा हो रहा है, तो आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपकी 10 साल से ज़्यादा की सर्विस हो जाती है या फिर एक कंपनी में आप काम करो या फिर मल्टीपल कंपनी में अगर आपने काम किया है, टोटल सर्विस आपकी 10 साल से ज़्यादा की हो जाती है, तो आपको आपका जो EPS पेंशन का जो पैसा रहता है वो आपको नहीं मिलता। और जब आप एक एज है, EPFO का एक रूल है, जब आप अट्ठावन साल के हो जाएंगे, अभी तो एक यही नियम है, तो आपको EPFO की तरफ से हर महीने पेंशन मिलेगी EPS पेंशन स्कीम के तहत। यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि जब आप कोई भी कंपनी ज्वाइन करते हैं, जब आपका पीएफ अकाउंट क्रिएट होता है तो 12% आपकी जो सैलरी रहती है बेसिक वहां से जमा होता है और 12% कंपनी यानी कि जो एम्प्लॉयर रहता है वो देता है। 12% जो आपका पैसा आपकी सैलरी से कट के जमा हो रहा है वो पूरा का पूरा पीएफ में चला जाता है और कंपनी यानी कि एम्प्लॉयर जो 12% देता है उसमें से 3.67 ही जो है पीएफ में जाता है, बाकी बचा 8.33 वो चला जाता है पेंशन में। और मैक्सिमम पेंशन में जाने की जो लिमिट है पैसे की वो है बारह सौ पचास रुपये। अगर आपकी सैलरी बेसिक जो है पंद्रह हज़ार से ज़्यादा भी है तो भी बारह सौ पचास रुपये से ज़्यादा पेंशन EPS पेंशन में पैसा जमा नहीं होगा। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि अगर कि आपकी सर्विस टोटल सर्विस अगर एक कंपनी में आपने काम किया है या फिर मल्टीपल कंपनियों में काम किया है तो टोटल सर्विस आपकी अगर 9 साल 6 महीने से ज़्यादा की हो जाती है तो आपका जो EPS पेंशन का जो पैसा रहता है ये आप विड्रॉ यानी कि निकाल नहीं सकते। ये आपको जब आप अट्ठावन साल के हो जाएंगे तब आपको हर महीने पेंशन के रूप में मिलेगा। आपकी अभी तो जो है EPFO का नियम है मिनिमम एक हज़ार रुपये पेंशन और जो मैक्सिमम है वो है साढ़े सात हज़ार रुपये। अब देखिए अगर आपने 20 या फिर 25 साल या फिर 30-35 साल अगर किसी कंपनी में या फिर मल्टीपल कंपनियों में काम किया और आपकी जो टोटल सर्विस है इतने 30 साल की हो गई या फिर 35 साल की हो गई, तो आपने पीएफ का पैसा तो आपने निकाल लिया, ठीक है, वो तो निकल जाएगा। तो अब आप जानना चाहते हैं कि भाई मेरे को अट्ठावन साल का जब मैं हो जाऊंगा, फॉर्म टेन डी जब भरूंगा तो मेरे को हर महीने EPFO की तरफ से कितनी पेंशन मिलेगी, तो आप किस तरह से अपनी पेंशन EPS पेंशन कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपको कितनी पेंशन मिलेगी। तो आपको आज इस वीडियो में लाइव आपको दिखाऊंगा किस तरह से आप अपनी या फिर अपने फ्रेंड फैमिली मेंबर में जिसने भी जो है दस साल से ज़्यादा की सर्विस कर ली है उसकी EPS पेंशन कैलकुलेट कर सकते हैं कि उसको जब वो नौकरी छोड़ेगा तो अट्ठावन साल के बाद उनको कितनी पेंशन मिलेगी। तो वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चाहते हैं कि इस तरह की टेक्निकल हेल्पफुल नॉलेज आपको जो है रेगुलर वीडियो मिलती रहे, मेरे को सपोर्ट करना चाहते हैं, तो बस इसके लिए आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है और वीडियो के ठीक नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन मिलेगा, इसको दबा लीजिए। जब इसको दबाएंगे, प्रेस करेंगे तो इसके साथ साथ बेल आइकन भी आएगा, उसको भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि इस तरह की रेगुलर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो चलिए अब मैं आपको जो है EPS पेंशन कैसे कैलकुलेट करते हैं वो फॉर्मूला आपको बता देता हूं। अब यहाँ पे मैंने कैलकुलेटर ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ और समझाता हूँ, जिससे कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा उसके बाद आप किसी की भी पेंशन जो है कैलकुलेट कर सकते हैं कि उसको कितनी पेंशन मिलेगी खुद की, अपने फ्रेंड फैमिली मेंबर में किसी की भी। अब देखिए, अगर किसी कर्मचारी ने 30 साल नौकरी की है तो उसकी बेसिक सैलरी पंद्रह हजार से अधिक है तो उसकी अधिकतम मासिक पेंशन फॉर्मूले के अनुसार पंद्रह हजार ही रहेगा। कैलकुलेट पंद्रह हजार के हिसाब से ही कैलकुलेट होगी। अगर किसी की सैलरी बेसिक सोलह हज़ार है, बीस हज़ार है, पच्चीस हज़ार है, तीस हज़ार है, तो पंद्रह हज़ार पेंशन फॉर्मूलों के तहत ही जो है उसकी कैलकुलेट होगी। और अगर किसी की बेसिक सैलरी पंद्रह हज़ार से कम है, फिर वो जो है उस जो भी पंद्रह हज़ार से कम सैलरी है उसके हिसाब से कैलकुलेट होगी। अब किसी की पंद्रह हज़ार बेसिक सैलरी है, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने पंद्रह हज़ार यहाँ पे मैंने लिख दिया है। अब उसने जो है तीस साल नौकरी करी है तो यहाँ पे पंद्रह हज़ार को तीस से गुना कर देंगे और फिर उसको भाग देंगे सत्तर से। तो यहाँ पे सत्तर से भाग दे दिया तो महीने की उसकी जो पेंशन हो जाएगी छः हज़ार चार सौ अट्ठाईस और कुछ पैसे, यानी कि छः हज़ार चार सौ उनतीस रुपये उसको हर महीने EPFO की तरफ से EPS पेंशन मिलेगी। अब यहाँ पे अगर किसी ने पैंतीस साल नौकरी करी है तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो उसकी सैलरी पंद्रह हज़ार से ज़्यादा थी या फिर बीस हज़ार थी, पच्चीस हज़ार थी, तो वो पंद्रह हज़ार में ही जो है फॉर्मूले के तहत आएगी। तो पंद्रह हज़ार यहाँ पे हमने कर लिया और पैंतीस साल नौकरी करी है तो उसको पैंतीस से गुना कर देंगे और फिर उसको भाग कर देंगे सत्तर से, और यहाँ पे जो सैल जो पेंशन मिलेगी वो मिलेगी साढ़े सात हज़ार रुपये। अगर अब किसी की जो है बेसिक सैलरी जो है वो थी बारह हज़ार रुपये और उसने जो है सर्विस करी है वो करी है पच्चीस साल, तो यहाँ पे बारह हज़ार रुपये मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया और यहाँ पे गुना करा पच्चीस से, पच्चीस साल हो गया, उसके बाद सत्तर से भाग दे देना है। तो यहाँ पे उसको हर महीने जो पेंशन मिलेगी वो मिलेगी चार हज़ार दो सौ पिचासी रुपये। तो इस तरह से आप किसी की भी पेंशन कैलकुलेट कर सकते हैं। सिंपल फंड है, उसकी जो बेसिक सैलरी है वो आपको यहाँ पे टाइप करनी है कि भाई बेसिक सैलरी उसकी कितनी है, ठीक है। जब बेसिक सैलरी यहाँ पे टाइप कर देंगे उसके बाद उसकी उसको गुना करेंगे उसकी टोटल जो सर्विस है उससे, कि उसने टोटल सर्विस, उसने टोटल कंपनी में कितने साल काम किया, टोटल सर्विस उसकी कितनी थी, उसको गुना कर देंगे बेसिक सैलरी से। तो यहाँ पे उसकी टोटल सर्विस थी समझिए बत्तीस साल, ठीक है। उसके बाद उसको भाग देंगे सत्तर से, यहाँ पे भाग दिया सत्तर से, तो यहाँ पे महीने की जो पेंशन हो जाएगी वो हो जाएगी पाँच हज़ार नौ सौ बयालीस। इस तरह से आप जो है पेंशन कैलकुलेट कर सकते हैं कि EPFO की तरफ से पेंशन कितनी मिलेगी। अगर आपने पंद्रह साल नौकरी करी है और आपकी बेसिक सैलरी बारह हज़ार रुपये थी, तो अगर आपने पंद्रह साल करी तो बेसिक सैलरी बारह हज़ार यहाँ पे कर दिया, गुना कर दिया उसको बारह साल बारह से और भाग दे दिया सत्तर से, तो महीने की पेंशन मिलेगी दो हज़ार सत्तावन रुपये।
तो दोस्तों आशा करता हूँ ये जानकारी, ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर की, आपको पसंद आई होगी। अब आप भी जो है अपनी अपनी फ्रेंड फैमिली मेंबर है किसी की भी जो है Pension Calculate कर सकते हैं कि भाई उसको जो है उसने अगर नौकरी छोड़ दी है, 10 साल से ज़्यादा की सर्विस हो गई है तो उसको कितनी पेंशन मिलेगी। इसके बावजूद भी हमें कुछ डाउट्स रह जाता है। EPS पेंशन के बारे में पूरी जानकारी जानना चाहते हैं कि भाई EPS पेंशन क्या है, क्या योग्यता है और क्या करना पड़ता है, तो इसके लिए मैंने जो है एक डेडिकेटेड सेपरेट EPS पेंशन के बारे में वीडियो बना रखी है। उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और ऊपर आई बटन में भी लिंक दे दिया है। उस वीडियो को प्रेस करके अगर वो वीडियो आप देख लेते हैं तो EPS पेंशन से संबंधित सारे जो डाउट्स हैं सारे आपके जो है क्लियर हो जाएंगे। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना आप पीएफ अकाउंट होल्डर्स हैं तो आप कहां से ये वीडियो देख रहे हैं। मैं प्रदीप शर्मा फिर मिलता हूं नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर।